हेलो एस्पिरेंट्स, आइए शुरू करें आज के The Hindu की मुख्य सुर्खियों का विश्लेषण। फ्रंट पेज पे अगर आप देखेंगे तो न्यूज है, Pakistan will hit back if India strikes, says Imran. Pakistan के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मंगलवार को पुलवामा आतंकी हमले पे अपनी चुप्पी तोड़ते हुए भारत को चेतावनी दी है कि अगर नई दिल्ली ने पाकिस्तान के खिलाफ कोई दंडात्मक सैन्य कार्रवाई की तो इस्लामाबाद इसकी जवाबी कार्रवाई जरूर करेगा। एक टेलीवाइज्ड एड्रेस में मिस्टर खान ने यह कहा है कि अगर भारत ये सोचता है कि वो किसी तरह का हमला पाकिस्तान पे लॉन्च करेगा तो पाकिस्तान सिर्फ जवाबी कार्यवाही के लिए सोचेगा नहीं, जवाबी कार्यवाही करेगा। वहीं मंगलवार को विदेश मंत्रालय ने पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के इस ऑफर को कि वो पुलवामा के आतंकी हमले की जांच करेंगे अगर उन्हें प्रूफ दिया जाए, इस बात को लेम एक्सक्यूज बताया है। और साथ ही साथ ये भी कहा है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने तो ना ही इस हीनस एक्ट की, इस जघन्य कृत्य की निंदा की और ना ही शोक से संतप्त परिवारों के सामने शोक व्यक्त किया। बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। फेटल रिहर्सल। आई ए एफ की एरोबैटिक टीम सूर्य किरण के दो हवाई विमान बेंगलुरु के पास एरो इंडिया शो का रिहर्सल करते हुए हवा में ही क्रैश हो गए। इस दुर्घटना में एक पायलट की मौत हो गई और दो पायलट घायल हो गए हैं। जो विमान दुर्घटनाग्रस्त हुए हैं वो है Hawk M K point one thirty two. ये ब्रिटिश ओरिजिन के विमान है और इन्हें हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने भारत में ही बनाया है। इस दुर्घटना में जो शहीद हो गए, जिनकी मौत हो गई है, वो पायलट है विंग कमांडर साहिल गांधी और जो पायलट घायल हुए हैं वो है wing commander V T Shelke और squadron leader T J Singh. Next is Supreme Court upset at the plight of illegal migrants in Assam centres. मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार ने इस बात पर सहमति जाहिर की है कि इलीगल इमिग्रेंट्स, अवैध अप्रवासियों को असम में डिटेंशन सेंटर में ज्यादा वक्त के लिए नहीं रखना चाहिए, बजाय इसके उन्हें प्रत्यावर्तित या निर्वासित कर देना चाहिए। Either they should be repatriated or deported expeditiously.
फिलहाल सुप्रीम कोर्ट एक्टिविस्ट हर्ष मंदर की एक याचिका पर सुनवाई कर रही है। ये याचिका उन डिटेंशन कैंप्स में निराशाजनक रहने की स्थिति पर दायर की गई है। सुप्रीम कोर्ट ने यह नोटिस किया है कि उन डिटेनीज को अपना टर्म कंप्लीट करने के बाद भी वहां रोक कर रखा जाता है, उन्हें छोड़ा नहीं जाता, फ्री नहीं किया जाता है। Next is cabinet approves new national electronics policy. मंगलवार को यूनियन कैबिनेट ने नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स पॉलिसी दो हज़ार उन्नीस को मंजूरी दे दी है, जिसका एकमात्र लक्ष्य होगा दो हज़ार पच्चीस तक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में चार सौ बिलियन डॉलर यानी तकरीबन छब्बीस लाख करोड़ रुपए का टर्नओवर प्राप्त करना और साथ ही साथ एक करोड़ लोगों के लिए रोजगार के अवसर उत्पन्न होंगे। इस पॉलिसी में easier to implement incentive scheme शुरू की गई है, जिसमें इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम और क्रेडिट डिफॉल्ट गारंटी स्कीम भी शामिल है। ये schemes national electronics policy दो हज़ार बारह की कुछ स्कीम्स का प्रतिस्थापन करेगी, उन्हें रिप्लेस करेंगी। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। Seven islands in Andaman, Lakshadweep identified for sea plane operations. Andaman के चार आइलैंड और लक्षद्वीप के तीन आइलैंड्स सी प्लेन संचालन के लिए आइडेंटिफाई किए गए हैं और इसके लिए पर्यटन आधारित परियोजनाओं के लिए निजी क्षेत्र की भागीदारी को आमंत्रित किया गया है, ऐसा मंगलवार को होम मिनिस्ट्री ने, गृह मंत्रालय ने कहा। Holistic development of islands programme की प्रगति को रिव्यू करने के लिए आइलैंड डेवलपमेंट एजेंसी की पांचवी मीटिंग होम मिनिस्टर गृह मंत्री राजनाथ सिंह की चेयरमैनशिप के अंडर की गई। अंडमान में जो द्वीप इस परियोजना के लिए चुने गए हैं वो है स्वराज द्वीप, शहीद द्वीप, Hut Bay and Long Island. और जो द्वीप लक्षद्वीप में इस परियोजना के लिए चुने गए हैं वो है कावरत्ती, अगाती और मिनिकॉय। सिविलियन एयरक्राफ्ट के लिए अंडमान का दिगलीपुर एयरपोर्ट का संचालन किया जाना है। साथ ही साथ मिनिकॉय में एक नए एयरपोर्ट का कंस्ट्रक्शन किया जाना है और अंडमान ट्रंक रोड पे एक मिडिल स्ट्रेट ब्रिज बनाया जाएगा। Next is more than four lakh children are inhalant addicts, says a survey. Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, Punjab, Chhattisgarh और अरुणाचल प्रदेश ऐसे राज्य हैं जहां शराब का सेवन और उससे होने वाली स्वास्थ्य जटिलताओं से जूझते हुए लोगों की संख्या सबसे ज्यादा है। दिसंबर दो हज़ार सत्रह और अक्टूबर दो हज़ार अठारह के बीच मादक द्रव्यों के सेवन की मात्रा का पता लगाने के लिए एक सर्वेक्षण किया गया, जिसके मुताबिक तकरीबन पाँच पॉइंट सात करोड़ लोग अल्कोहल पे निर्भर है। और जो उच्च प्रसार वाले राज्य है, हाई प्रेवलेंस स्टेट्स, जैसा कि हम पहले भी देख चुके हैं, वो है यू पी, आंध्र प्रदेश, पंजाब, छत्तीसगढ़ और अरुणाचल प्रदेश। इन पाँच पॉइंट सात करोड़ लोगों में से जो सिडेटिव या इनहेलेंट यूजर्स है वो है चार लाख साठ हजार बच्चे और अठारह लाख वयस्क एडल्ट्स। जो कैनबिस पे निर्भर है वो लोग है बहत्तर लाख। इन चीजों में सबसे हाई प्रेवेलेंस स्टेट्स है यू पी, पंजाब और उड़ीसा। और सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला ड्रग है हेरोइन। तकरीबन एक पॉइंट चौदह प्रतिशत भारतीय हेरोइन का इस्तेमाल करते हैं। और हेरोइन के लिए हाई प्रेवेलेंस स्टेट्स है जहां पे इसे सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है यू पी, छत्तीसगढ़, पंजाब और दिल्ली। Next is three percent D A hike for central staff. बुधवार को यूनियन कैबिनेट ने केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों को एक एडिशनल, एक अतिरिक्त डियरनेस अलाउंस और पेंशनर्स को डियरनेस रिलीफ देने की घोषणा की है, जो कि एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से लागू होगा। इसके अंतर्गत बेसिक पे या पेंशन जो कि अभी नौ प्रतिशत है उस पर तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है। सरकार ने यह कहा है कि इस डियरनेस अलाउंस और डियरनेस रिलीफ को बढ़ाने से हर साल तकरीबन नौ हजार एक सौ अड़सठ पॉइंट बारह करोड़ रुपए का खर्चा होगा और ये तकरीबन अड़तालीस पॉइंट इकतालीस लाख केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों को लाभ पहुंचाएगा और और बासठ पॉइंट तीन लाख पेंशनर्स भी इसका लाभ उठा सकेंगे। Next is government provides more for mid day meal cost. Cabinet committee on economic affairs ने मंगलवार को मिड डे मील स्कीम के पुनरीक्षण को मंजूरी दे दी है, जिसके अंतर्गत department of food and public distribution की ओर से आठ हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी के अलावा साल दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए अतिरिक्त बारह हजार चौपन करोड़ रुपए दिए जाएंगे। Next is centre launches panic button on mobiles. महिलाओं की सुरक्षा और दूसरी आपातकालीन सेवाओं के लिए सरकार ने मंगलवार को मोबाइल में एक पैनिक बटन फीचर लॉन्च किया है। ये initiative home minister Rajnath Singh और women and child development minister Maneka Gandhi द्वारा ज्वाइंटली लॉन्च किया गया है।
बेसिक या फीचर फोन के उपभोक्ता इसका इस्तेमाल पांच या नौ नंबर को लंबा दबाकर यूज कर सकते हैं। लॉन्ग प्रेस फाइव और nine button on your feature और बेसिक फोन। वहीं अगर आप एंड्रॉयड यूजर या कोई और दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम है आपके पास, तो आप one one two mobile application download करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मुंबई के साथ साथ जिन राज्यों में ये सुविधा प्रदान की जानी है वो है आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, केरला, मध्य प्रदेश, राजस्थान, U P, Telangana, Tamil Nadu, Gujarat, Puducherry, Lakshadweep, Andaman, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu, Jammu and Kashmir. इससे पहले ये फीचर नागालैंड और हिमाचल प्रदेश में लॉन्च किया जा चुका है। अब बढ़ते हैं आखिरी पेज की तरफ, हमारी आखिरी न्यूज के लिए। New universe map unveils three lakh more galaxies. जिस ब्रह्मांड को हम जानते हैं, जो हमारे ज्ञान में है, वो अब और बड़ा हो चुका है। मंगलवार को पब्लिश हुए एक नाइट स्काई के एक नए नक्शे के अनुसार सैकड़ों ऐसी नई गैलेक्सीज, आकाशगंगाओं को डिस्कवर किया गया है जो कि पहले किसी की जानकारी में नहीं थी। इस अध्ययन में अठारह देशों से तकरीबन दो सौ एस्ट्रोनॉमर शामिल थे, जिन्होंने नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, उत्तरी गोल गोलार्ध में आकाश के एक सेगमेंट को रेडियो एस्ट्रोनॉमी के जरिए देखा और तीन लाख ऐसे लाइट सोर्सेस को उन्होंने देखा जो कि पहले ना किसी ने देखा और ना किसी ने पाया। और ये अनुमान लगाया गया फिर कि ये दूर की आकाशगंगाएं हैं, they are distant galaxies. इस अध्ययन के लिए जिस टेलीस्कोप का यूज किया गया था वो है low frequency array telescope, LOFAR telescope in Netherlands. इसी के साथ हमारा आज के The Hindu की मुख्य सुर्खियों का विश्लेषण यहीं समाप्त होता है। The Hindu के करंट अफेयर्स के डेली videos देखने के लिए हमारे YouTube channel A aashahyoungias को subscribe करें, बेल का बटन दबाना ना भूलें।